Welcome friends to our channel Sumit Jaiswal the finance finance information में आपको इस चैनल के ऊपर प्रोवाइड कराता हूँ। आज हम बात करने वाले हैं दोस्तों कैसे हम HDFC बैंक से instant personal loan apply कर सकते हैं। अब बैंक का लोन है, काफ़ी सस्ते इंटरेस्ट रेट पे आपको मिलने वाला है। पूरी डिटेल्स आपको शेयर कर देते हैं, सारे स्टेप्स आपको यहाँ पर क्लियर कर कर बता देते हैं। यहाँ पर जो लोन मिलेगा आपको भैया बैंक स्टेटमेंट के बिहाफ पे मिलने वाला है, यानी कि आपको अपना बैंक स्टेटमेंट दोस्तों प्रोवाइड करना पड़ता है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, यानी कि अगर आपके अकाउंट में रेगुलर इनकम आती है और किसी कंपनी से ही आनी चाहिए तो ही दोस्तों आप यहाँ पे लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो डिटेल्स मैं आपको शेयर कर देता हूँ। चलते हैं स्क्रीन की तरफ। दो तीन चीज़ों का ध्यान ये रखना है कि बैंक स्टेटमेंट आपके पास होनी चाहिए, जो भी आप वहाँ पे इनकम शेयर कर रहे हैं। कंपनी का नाम आपको बताना पड़ेगा। ज़रूरी नहीं है कि आपकी कंपनी लिस्टेड हो इनके पास, अगर आपके खाते में कहीं और से भी पैसे आते हैं किसी भी कंपनी से, वो भी नाम आप शेयर कर सकते हो। यानी कि अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड है लेकिन रेगुलर इनकम आती है तो भी आप यहाँ पे डिटेल शेयर करके लोन ले सकते हैं। साथ में सिविल स्कोर साढ़े सात सौ के आसपास होना चाहिए। रेट ऑफ इंटरेस्ट काफ़ी सही यहाँ पर जो है देखने को मिल रहा है। चलते हैं स्क्रीन की तरफ, प्रॉपर डिटेल्स आपको शेयर कर देते हैं। लिंक भी दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहाँ से आप डायरेक्टली HDFC बैंक की वेबसाइट पर जाके अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों जैसे लिंक पे क्लिक करेंगे इस वाले पेज पे आ जाएंगे। तो यह HDFC बैंक का दोस्तों personal loan, जहाँ पे साफ साफ लिखा है इंस्टेंट डिसबर्सल है, कोई होम वेरिफिकेशन की रिक्वायरमेंट नहीं है। सबसे पहले फ़ोन नंबर शेयर करना है, डेट ऑफ बर्थ लिखनी है, टर्म्स एंड कंडीशन आपको यहाँ पर एक्सेप्ट करनी है और भैया एलिजिबिलिटी के ऊपर क्लिक कर देना है। Requirement mobile number, PAN card, date of birth और भैया बैंक स्टेटमेंट आपके पास होनी चाहिए। यही यहाँ पे रिक्वायरमेंट रहने वाली है। तो हमने फ़ोन नंबर डाल दिया है, डेट ऑफ बर्थ डाल दी है, एलिजिबिलिटी के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर दोस्तों ओटीपी आएगा तो उसका आपको यहाँ पर वेट करना है। चलिए दोस्तों ओटीपी आ गया है, इसको यहाँ पर जो है फिल आउट कर लेते हैं और यहाँ पे सबमिट ओटीपी के ऊपर क्लिक कर देते हैं। तो चलिए इसको मैनुअली यहाँ पे फिल आउट कर लेते हैं और सबमिट ओटीपी के ऊपर यहाँ पर क्लिक कर देंगे। अब थोड़ी सी यहाँ पे प्रोसेसिंग होगी, नेक्स्ट इंटरफेस का वेट कर लेते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट इंटरफेस में आपको पर्सनल डिटेल शेयर करनी है, जैसे कि आपका फर्स्ट नेम हो गया, लास्ट नेम हो गया, जेंडर हो गया, यहाँ पर कि आपका जेंडर क्या है, डेट ऑफ बर्थ हमने डाल चुके हैं। यहाँ पर दोस्तों हमें पैन कार्ड का नंबर शेयर करना है, अपनी ईमेल एड्रेस बतानी है। अब यहाँ पे देखिएगा एम्प्लॉयमेंट डिटेल आपको शेयर करनी है, ठीक है। अब देखिए अगर आपके भाई नॉर्मली जॉब करते हैं तो डेफिनेटली कंपनी का नाम आपको यहाँ पर शेयर करना है और यहाँ पे लिस्ट आ जाएगी जो भी कंपनी आप यहाँ पर लिखेंगे। जैसे कि मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, मारुति सुजुकी लिखते हैं यहाँ पर। जैसे आप देखेंगे मारुति सुजुकी इंडिया लिमिटेड यहाँ पर आ गया, तो इसके ऊपर आपने क्लिक कर देना है, ठीक है, क्योंकि आप जॉब करते हैं तो ये कंपनी का नाम है। अब मान लीजिए आप भैया ऐसी जगह जॉब करते हैं जो कंपनी इसमें लिस्ट नहीं है, तो उसके लिए क्या करना है, तो उसके लिए कुछ नहीं करना है, इसको बैक करना है और आपने दोस्तों अदर्स यहाँ पर लिख देना है, ठीक है। तो सबसे नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे यहाँ पर, तो नीचे आपको अदर्स का सेक्शन मिल जाएगा, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। लेकिन फिर भी आपको नीचे आना है और यहाँ पर भैया आपको सबसे पहले बताना है अपनी इनकम कितनी है, मंथली इनकम तीस हज़ार रुपये से ऊपर ही शेयर करनी है, तो तीस हज़ार रुपये मिनिमम लिखी है। कोई ईएमआई चल रही है कि नहीं चल रही। उसके बाद भी आपको कंपनी का नेम तो शेयर करना ही पड़ेगा, यानी कि तनख्वाह कौन सी कंपनी से आपके खाते में आती है। तो हम यहाँ पे एक कंपनी ले लेते हैं, जैसे कि इनके खाते में राम ट्रेडर्स से सैलरी आती है तो वो हम यहाँ पर लिख देते हैं। इंडस्ट्री टाइप आपको बताना है कि कौन सी इंडस्ट्री है, तो हम यहाँ पे प्राइवेट एंटिटी कर देते हैं, यानी कि एक प्राइवेट कंपनी है।
ठीक है जी, तो ये डिटेल शेयर हो गई। यहाँ पे लिखा है वर्क ईमेल। अब वर्क ईमेल तो बेसिकली है नहीं क्योंकि छोटी कंपनी है, तो यहाँ पे हम जीमेल ही लिखेंगे और उसके बाद दोस्तों प्रोसीड कर कर देखेंगे। ठीक है, ये तो डिटेल भर दी है, लेकिन यहाँ पे दोबारा से हमने कह रहा है कि कुछ मिस कर दिया है, तो दोबारा ये लिखने पड़ेगा मुझे इनकम वगैरह और ये ईमेल एड्रेस वगैरह। तो ठीक है, एक काम करते हैं, हम यहाँ पे सारी डिटेल दोबारा से शेयर कर देते हैं और दोस्तों यहाँ पे हम जीमेल ही यूज़ करने वाले हैं। चलिए डिटेल यहाँ पे सबमिट करते हैं और नेक्स्ट इंटरफेस का वेट कर लेते हैं। तो नेक्स्ट इंटरफेस में बोला जा रहा है भैया अगर क्विक लोन चाहिए तो आपको यहाँ पे इनकम वेरिफिकेशन करनी पड़ेगी। ठीक है जी, तो यहाँ पे इनकम ई वेरिफिकेशन जो बटन दिख रहा है इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे हमारे दोस्तों या तो ओटीपी के थ्रू या फिर नेट बैंकिंग से आप यहाँ पे अपनी इनकम वेरीफाई करा सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे क्लिक कर लेते हैं। उसके बाद दोस्तों बैंक चूज़ करना है कि भैया खाते में जो सैलरी आती है वो कौन से बैंक में आपके आती है। तो सारे बैंक यहाँ पर अवेलेबल हैं, तो इनमें से आप अपना बैंक चूज़ करेंगे। ठीक है, तो हम भी यहाँ पर एक बैंक चूज़ कर लेते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं या तो आप मोबाइल ओटीपी से कंफर्म कर सकते हैं या फिर नेट बैंकिंग से, या फिर आप मैनुअली भी पीडीएफ अपलोड कर सकते हैं। तो जो लोग मैनुअली डालना चाहते हैं तो उनका भी काम यहाँ पर हो जाएगा, हालांकि इस चीज़ में समय लगता है। अगर आप ई वेरिफिकेशन कराएंगे तो तुरंत ही आपको अप्रूवल देखने को मिल जाएगा। तो हम वाया मोबाइल ओटीपी वेरिफिकेशन यहाँ पर करवाने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए इस प्रोसेस को यहाँ पर कंप्लीट कर लेते हैं। तो नेक्स्ट इंटरफेस में आप देख सकते हैं लोन का ऑफर जो निकल कर आया है, जैसे कि इनकम तीस हज़ार रुपये शेयर कर दी तो तीस हज़ार रुपये का ही जो है ऑफर निकल कर आया है। बारह महीने के लिए मिनिमम है, साठ महीने के लिए मैक्सिमम है। अब तीस हज़ार रुपये का लोन है तो जैसे कि आप देखेंगे ई एम आई पड़ेगी भाई बारह महीने के लिए दो हज़ार छः सौ चौंसठ रुपये। रेट ऑफ इंटरेस्ट भाई पॉइंट नाइन नाइन परसेंट है, यानी कि ग्यारह पॉइंट अड़तीस परसेंट पर मंथ है, जो कि काफ़ी सस्ता है। और फिलहाल अभी ऑफर चल रहा होगा, I don't know कि यहाँ पे प्रोसेसिंग फ़ीस भी जीरो है। तो भाई काफ़ी अच्छे इंटरेस्ट रेट पे ये लोन मिल रहा है। और जैसे कि मैंने बताया स्टेप वही हैं जो आपको मैंने बता दिए हैं। कुल मिला के भैया बैंक स्टेटमेंट आपको डालनी है, तनख्वाह आपकी तीस हज़ार रुपये से ऊपर होनी चाहिए और सिबिल स्कोर आपका साढ़े सात सौ के आसपास होना चाहिए। ठीक है जी, तो इस प्रकार से दोस्तों आप लोन ले सकते हैं। तो तीस हज़ार रुपये का लोन है, तीस हज़ार रुपये खाते में आएंगे, ई एम आई रहेगी दो हज़ार छः सौ चौंसठ रुपये, बारह महीने के लिए पे करना है। सिंपली प्रोसीड करना है, ओ टी पी वेरिफिकेशन कंप्लीट करानी है, खाते में पैसे आपके डाल दिए जाते हैं।